नमस्कार, हेलो फ्रेंड्स, Green Balcony में आप सबका स्वागत है। Easy flowering plant सीजन चल रहा है। आज मैं आप लोग उनको सात नंबर वाला पौधा दिखाऊंगी, लेकिन ये वाला पौधा वो नहीं है, ये एलामंडा का पौधा है। इस पर लॉन्ग टाइम से फ्लावरिंग हो रहा है, बहुत अच्छा है ये पौधा। वही मेरे को लगा आज आप लोग उनसे शेयर करना चाहिए, वही मैं आज आप लोग उनको ये पौधा दिखा रही हूँ। दो दिन से पानी गिर रहा था, आज धूप निकला है तो पौधा बहुत खुश है। देखिए ये वाला कामिनी का पौधा है। आज का टॉपिक है सात नंबर वाला पौधा। कामिनी का पौधा को बहुत बार आप लोग उनसे शेयर करी हूँ। बहुत अच्छा से ये पौधा पर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गया है। March से November तक ये पौधा पर फूल आता है। आज तो थोड़ा सा कम फूल आया है, इससे भी ज्यादा फ्लावरिंग मैं आप लोग उनको दिखाई हूँ। पूरा पौधा सफेद जब था बहुत सुंदर लग रहा था। चलिए जानते हैं ये पौधा के बारे में। ये पौधा ऐसे तो छोटा छोटा फूल देता है, गुच्छा में फूल देता है, पूरा पौधा भर के फ्लावरिंग करता है। रात के समय फूल खिलता है, पूरा दिन रहता है और शाम को ये गिर जाता है। लेकिन ये पौधा देखने में बहुत सुंदर लगता है। ये सेंटेड वाला भी है। जब ये पौधा पर फूल खिला रहेगा और पौधा का आसपास में आप रहेंगे तो आप सुगंध से भर जाएंगे। बहुत मीठा मीठा खुशबू है ये पौधा पर, बहुत अच्छा लगता है। गार्डन पर रहने से बहुत मन खुश हो जाता है। लेकिन ये पौधा का फूल आप तोड़ के पूजा का काम में नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि ये पौधा का फूल बहुत छोटा छोटा होता है। लेकिन ये देखने में बहुत सुंदर लगता है, गार्डन का रौनक बढ़ा देता है। एक पौधा अगर गार्डन पर रहे तो गार्डन बहुत सुंदर लगता है। पौधा कितना सुंदर से फूल देते रहता है। बस सनलाइट चाहिए इसको और कुछ नहीं। मिट्टी में जब लगाएंगे तब ये पौधा का मिट्टी अच्छा से फर्टिलाइजर वाला मिट्टी बना के रेडी कर लीजिए। पौधा पर ज़्यादा केयर नहीं चाहिए, ये पौधा एकदम केयर नहीं मांगता है। low maintenance पौधा है, कीड़ा मकोड़ा तो बहुत कम लगता है, पानी भी बहुत कम लगता है, फर्टिलाइजर भी बहुत कम लगता है। बस सनलाइट ये पौधा को चाहिए। ये तो ज़मीन में लगाने वाला ही पौधा है, ज़मीन में लगाने से बहुत बड़ा पेड़ जैसा हो जाता है। लेकिन अभी गमला में भी बहुत सारा वैरायटी ये पौधा का आया है। ये मीडियम वाला वैरायटी है, इससे भी एक बड़ा पौधा है जो फूल का साइज थोड़ा सा बड़ा बड़ा आता है, पत्ते का साइज भी थोड़ा सा बड़ा बड़ा होता है थोड़ा सा, और इससे भी छोटा वाला आता है, वो मिनी कामिनी, टेबल कामिनी ऐसे नाम पर भी जाना जाता है। बहुत सारा वैरायटी का पौधा है, जो भी आपको अच्छा लगे आप ले आइए। अपना घर का अंदर में भी इसको रख सकते हैं, लेकिन उसमें फ्लावरिंग बहुत कम होगा। लेकिन डेकोरेट प्लांट के हिसाब में भी आप रख सकते हैं, जहाँ रख दीजिएगा वो जगह बहुत सुंदर लगता है।
पौधा बहुत घना रहता है तो देखने में भी सुंदर लगता है। अगर वो पौधा को बीच बीच में धूप में रख सकेंगे तो उस पर भी फ्लावरिंग होता है। ऐसे तो फुल सनलाइट में रखने से पूरा पौधा फ्लावरिंग घर के करता ही है, लेकिन अंदर वाला भी कभी कभी फ्लावरिंग करता है अगर उसको भी अच्छा से सनलाइट मिले तो। लेकिन ये पौधा देखिए कितना सुंदर, इसका मिट्टी देखिए मैं कैसे रेडी करी थी। ये काला मिट्टी में पौधा लगाया हुआ है, पूरा भर के कंपोस्ट दिया हुआ है इस पर। और ये पौधा का गमला का पॉट जो है वो भी थोड़ा सा बड़ा साइज का है, क्योंकि ये पौधा थोड़ा सा बड़ा ही होता है, झाड़ी होता है तो हवा से गिर जाता है, इसलिए थोड़ा सा
बड़ा पट देने का कोशिश करिए, उसमें पौधा अच्छा भी रहेगा और गिरेगा भी नहीं।
तो फ्रेंड्स, ये खुशबू वाले पौधा बहुत अच्छा वाला एक पौधा है, इसको आप ले आइए और अपना गार्डन पर जगह दीजिए। देखिए कितना सुंदर फ्लावरिंग कर रहा है, लो मेंटेनेंस तो है ही। तो फ्रेंड्स और क्या चाहिए, बस आज तक के लिए इतना ही। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए।
न्यू फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं नया टॉपिक पर, तब तक के लिए बाय बाय।